हेलो फ्रेंड्स, Free Pal में आप सबका स्वागत है। आज हम लेके आए हैं चना दाल नमकीन, जिस जो भी बिना कैमिकल के बिल्कुल इजी टाइप से बताया मैंने, ठीक है। तो उसमें ना किसी प्रकार का कैमिकल कुछ नहीं डलेगा। तो स्टार्ट करें। हम क्या करेंगे, ये चना दाल नमकीन ले लिए मैंने, कितनी भी ले लो आप आइडियाज़ में, इसमें कोई मेजरमेंट नहीं होता है। कोशिश करना थोड़ी मोटी आती है वो लेना। ये वाली देखो, एक दो तरह की आती है, एक थोड़ी मोटी और एक थोड़ी बारीक। तो ये थोड़ी बारीक थी और ये थोड़ी इससे भी मोटी है, देखो ये वाली। तो ये वाली लेना, इससे क्या अच्छी और अच्छी बनती है, मतलब फूली फूली है ना, अच्छी बनेगी। और अगर मान लो नहीं मिले तो चलो ये भी ले सकते हो, लेकिन मोटी ज़्यादा बेस्ट रहती है, कोई नहीं चलेगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, ये चना दाल ले लेना, अपने अकॉर्डिंग कितनी बनानी है, उसमें पानी डालना, ठीक है। अब पानी इतना डालना कि चना दाल नीचे आ जाए और पूरा ना पानी ऊपर तक आ जाए, ठीक है। अब इस चना दाल की नमकीन को ना कुछ नहीं करना है आपको, है ना, तीन चार बार धोना है पहले, अच्छे से वॉश कर लेना, जैसे मैं कर रही हूँ ना ये वॉश, वैसे ही करना है आपको, ठीक है। देखो अब मैंने तीन चार बार वॉश कर लिया है, मैंने बता दिया इतना करना है। ये जो गंदा गंदा पानी होता है ना वो पूरा क्लीन हो जाए, जैसे वाइट वाइट पानी होता है ना, अजीब सा हो जाए और ट्रांसपेरेंट वाला पानी रह जाए, इतनी बार वॉश करना है, ठीक है। तो ना मैंने ना देखो ये क्या, अब देखो क्लीन ना, अब बाद में वॉश करेंगे चलेगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब इसमें ना आप सोडा डाल सकते हो, जैसे अगर आपने थोड़ी बारीक नमकीन ली ना चना दाल, तो आप इसमें ना एक चम्मच सोडा डाल देना, और मोटी वाली लिए तो आपकी इच्छा तो डालना, नहीं तो मत डालना, कोई कंपलसरी नहीं है, ठीक है। मैंने आपको बताया है, जो थोड़ी बारीक वाली में थोड़ा डालने से थोड़ी फूल जाएगी वो, ठीक है, जिसके ऑप्शनल बताया मैंने। फिर ठीक है, इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको चार घंटे के लिए रख देंगे। मैंने चार घंटे तक भिगो के रख दिया था। अब हम क्या करेंगे, चार घंटे के बाद में इसको ना निकालेंगे पानी में से, ठीक है। निकाल लिया मैंने, चलनी में ना ऐसे पानी निकाल देना, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, इसको ना तीन चार बार वॉश, दो तीन बार करो तो करो, नहीं तो कोई कंपलसरी नहीं, बाद में लास्ट में करेंगे, ठीक है। एक वापस बाउल में डालेंगे। फिर हम लोग इसमें ना, जैसे इसमें ना क्या करेंगे, एक कप दूध ले लेंगे, ठीक है। जैसे दाल के अकॉर्डिंग ले लेना, मैंने इतना सा दूध डाला है, ठीक है, देखो इतना डाला है, थोड़ा सा डाला, आधा कप एक कप, जैसे इतनी दाल हो तो इसमें एक कप चल जाएगा, एक कोई सा भी नॉर्मल कोई सा भी दूध ले लेना, ठीक है। तो उसमें हम ना बाकी ना पानी डाल देंगे, बाकी दूध नहीं डालना, एक कप वो डालने के बाद बाकी जो ना इससे डूब, ये डूब जाए दाल, इतना हम लोग ना पानी डाल देंगे, ठीक है। इसको अच्छे से मिक्स करके अब हम दो घंटे के लिए रख देंगे इसको, सिर्फ पहले चार घंटे रखा है, अब दो घंटे के लिए रख देंगे, ठीक है। ठीक है, दो घंटे तक रखे रहने देना इसको। फिर क्या करेंगे, अब मेरे दो घंटे मैंने रख दिया था, अब इसको वापस है ना चलनी में छान लेंगे, इसमें से मतलब पानी पूरा दूध पानी अलग कर लेंगे और दाल दाल रख लेंगे, ठीक है। मैंने ना ये रख लिया, देखो मैं बताती हूँ आपको, डाल के ये मैंने ऐसे ले लिया, अब इसमें डाल दिया। अब पानी तो नीचे ना वो तो एक्स्ट्रा हो गया, इसमें दूध और पानी था वो, ठीक है। अब हम ये दाल है ना उसको हम लोग को ना चार पांच बार वॉश करना है अच्छे से, हाथ से मसल के करना ताकि इसका दूध निकल जाए। नहीं ऐसे नहीं एक दो बार करके रह जाओ दूध रह जाए, थोड़ा स्मेल आ जाएगा फिर, है ना। तो पानी में ना ऐसे डाल के हाथ से ऐसे करके, ऐसे देखो मैं बताती हूँ आपको, ऐसे ऐसे इतनी बार करना है कि ट्रांसमिट वाला पानी रह जाए बस, ठीक है ना? तो ऐसे करना है आपको, है ना, तीन चार बार कि ट्रांस कि दूध निकल जाए पूरा, बस आपको पानी और दाल क्लियर दिखे, ठीक है ना? फिर ऐसे तीन चार बार वॉश करके देखो आप, बताती हूँ। एक बार में बताती हूँ, अभी निकल रहा है दूध पानी। अब दो तीन बार जितनी बार करोगे निकल जाएगा पूरा और ट्रांसपेरेंट वाला वाटर रह जाएगा, ठीक है? मैंने वॉश कर लिया था ये बिल्कुल। अब एक बार बता दूँ, देखो ऐसे करना है। देखो ट्रांसपेरेंट वाला हो गया ना, अब आपको लग रहा है दूध डाला कभी आपने इसमें? नहीं लग रहा ना, बस ऐसे इतना, इतनी बार वॉश करना है कि ऐसा पानी आ जाए नॉर्मल, ठीक है? कि दाल को कितना मसल लिया, फिर अब भी ना ट्रांसपेरेंट वाला दिख रहा है ना पानी, तो अब उसको वापस छान लेंगे, ठीक है? बस इसमें कुछ नहीं धोने का है, इसमें वॉश करने का, भिगोने का है प्रोसीजर। अच्छे से कर लिया ना तो आपकी दाल फर्स्ट क्लास बनेगी, ठीक है? फिर हम लोग क्या करेंगे, ये कपड़ा ले लेंगे, ठीक है? पहले इसको डालेंगे इसके ऊपर, इसको फिर इसको अच्छे से ना मस लेंगे इससे, देखो दूसरे ना दूसरे कपड़े से, ताकि ऊपर से दाल थोड़ी सी हो जाए। आप ये सोचेंगे सुखाना होगा, कुछ नहीं सुखाना है आपको। अगर धूप आए तो दस मिनट, नहीं तो ना आपको रूम में भी आप दस मिनट ऐसे रख लो, बस ऐसे अच्छे से पोंछ लो ताकि पानी अलग से हो जाए। कपड़ा देखो गीला होने लग गया ना मेरा, है ना? तो ये बस ये इतना हो जाए कि ये ना ये थोड़ा सा ड्राई हो जाए इससे, बस ऐसा मसल लो आप, ठीक है? देखो मैंने आपको बताया अच्छे से करके ऐसे कर लेना। अब देखो कपड़ा गीला हो गया ना, अब हम लोग क्या इसमें छोड़ देंगे ना तो दाल गीली रहेगी। अब ना जैसे ये ये करने बाद कपड़ा गीला होगा तो, तो दूसरा कपड़ा ले लो उस सूखे कपड़े में, तो उसमें वापस डाल दो इसको। डाल के फिर पता क्या करना है, है ना, इसको चारों तरफ फैला दो। मेरा काफ़ी बड़ा कपड़ा है तो मैं वन साइड किया था मैंने, अब मैं दूसरी साइड इसको उसमें डाल दूंगी, ठीक है? देखो अब लग रहा है आपको गीली, देखो पहुंचने से तो कपड़ा गीला हो गया, दाल में ना जो गीला था ना नमी थी वो भी दूर हो गई है। अब हम दूसरी साइड क्या करेंगे, इस दाल को डाल देंगे, डाल के उसको चारों तरफ फैलाएंगे, ठीक है? देखो मैं बताती हूँ आपको, मैं ट्रांसफ़र करती हूँ। मैं दूसरे का कर लिया था सूखे कपड़े में, ठीक है? अब इसको ना क्या कहते हैं, देखो ऐसे है ना, अब इसको ना दूसरे का, देखो मेरे बहुत बड़ा कपड़ा है ये, अब मैं दूसरी साइड है ना इसको डाल दूंगी, ठीक है? अब इसको ना ऐसे डाल के और ना देखो चारों तरफ ऐसे फैलाना है, देखो ऐसे ही दाल, देखो कितने हो रही ना, ऐसी दाल रखनी है। देखो डालने से कितना सूख गया ना, अब ज़्यादा टाइम लगेगा, दस मिनट रखना है बस हमको, ठीक है? और पता है क्या करना है, इकट्ठी करके नहीं डालना है, चारों तरफ ऐसे एक एक दाना करके ऐसे फैला देना है बस आपको, ताकि ना सब पे ना हवा लग जाए और ना थोड़ा सा ना नमी होती ना वो निकल जाए इसकी, ठीक है? अब इसको दस मिनट रखना है, देखो आप ऐसे करना है आपको, ठीक है? और बीच बस दस मिनट रखोगे ना तो बीच है ना आफ्टर फाइव मिनट्स आप क्या करना, पाँच मिनट बाद इसको एक बार हाथ में फिर है ना ऐसे घुमा देना चारों तरफ, ताकि नीचे से ऊपर हो जाए और उसमें थोड़ी सी हवा लग जाए, ठीक है? अब मेरे ये ना दस मिनट हो गए हैं, मैंने देखो ऐसे रखा है बिल्कुल, आप भी सेम ऐसे रखना, ठीक है? हाँ आप धूप में रखना धूप में रख सकते हो, कोई वो नहीं है, या फिर रूम में अपने किचन में कहीं भी रख देना टॉवल लगा के, ठीक है? मैंने ऐसे घुमा दिया, ऐसे घुमाना है बस। तो अब फिर पाँच मिनट बाद ना हो गया ये मेरा ये ना, ठीक है? अब हम लोग क्या करेंगे इसके लिए पता है आपको, हम लोग ना जब तक ये हो रहा ना, मैं आपको ना एक बार मसाला बता दूँ आपको कि मसाले में क्या क्या लेना है, ठीक है? देखो ये तो मेरा पूरा अच्छे से हो गया है, अब तलने के तैयार है। अब मैं ना क्या करूँगी, पहले कढ़ाई में तेल डाल देती हूँ, जब तो गर्म ये ना, अभी हम गर्म पानी, ये गर्म तेल कर लेते हैं। जब तक मैं मसाला दे रही हूँ, गर्म हो रहा ना तेल, जब तक ना ये देखो मैंने लिया सादा नमक, काला नमक और ये चाट मसाला लिया है मैंने थोड़ा सा, और ये लिया है मैंने काली मिर्च, लाल मिर्च, सिका हुआ जीरा, ठीक है है ना। तो आपने ये सब मसाले लेने हैं और उन सबको क्या करेंगे हम लोग मिक्स कर लेंगे, अलग अलग नहीं रखना है, सबको लेने के बाद में मिक्स कर लेंगे अच्छे से, ठीक है। और ये मसाले ना मैंने अपने अकॉर्डिंग लिए, जरूर नहीं पूरा मसाला डालना है दाल में, तो थोड़ा करके डालेंगे, आप देखते पूरा वीडियो देखोगे ना लास्ट तक तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे, ठीक है, अच्छे से ऐसे मिक्स करना ताकि कोई भी मसाला ना अलग से नहीं दिखे, सारा ऐसे मिक्स हो जाए, ठीक है। देखिए आप, ये हो गया मेरा मिक्स, हो गया ना, बस सेम ऐसा करना है। अब तेल की बताती हूँ मैं आपको, तेल कैसे करना है। तेल को इतना गर्म करना है, मतलब तेज़ गर्म नहीं करना, बस इतना हो जाए, मीडियम फ्लेम तेज़ कर लेना। और पता है तेज़ गर्म करोगे तो दाल जल जाएगी, ना तो ठंडा होना चाहिए ना गर्म होना चाहिए, मीडियम वाला रखना। और देखो ये दाल डाली मैंने, एक देख लो बबल्स आ गए ना, समझ लो तेल हो गया, इतना रखना। और फिर दाल लेके देखो ऐसे डालना है आपको झर से, देखो ऐसे इकट्ठी करके एक साथ मत डालना, चारों तरफ ऐसे ऐसे करके डालना, जैसे मैं डाल रही हूँ ना वैसे, तो उससे ये दाल अच्छी बनेगी आपकी, ठीक है। फिर आप क्या करना, देखो मेरी और आ जाएगी इसके अंदर, देखो क्योंकि दाल सिकती जाएगी ना, कम होती जाती है, फिर ऐसे करना है आपको, ठीक है। अब आपको कैसे करना है, दाल डालने के बाद मैंने मीडियम आंच रखनी, तेज मत करना, तो क्या होगा तेज कर दोगे तो बाहर से तो जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी, मीडियम फ्लेम ही रखना, ठीक है। क्या फिर अब ऐसे करना है इसको, अब बताती हूँ मैं तरीका। देखो ऐसे दाल को जब दाल डालते ना उसके अंदर नहीं छोड़ना नहीं है, क्योंकि अगर छोड़ देना और ऐसे ऐसे करते जाना बीच बीच में, क्योंकि अगर आप छोड़ दोगे ना तो नीचे से सिक जाएगी और ऊपर से ना कच्ची रह जाएगी और नीचे से जल जाएगी, है ना। तो इस होता है कि ना ऐसे करने से क्या होता है, ऊपर नीचे होती रहती है ना दाल, तो चारों तरफ से सिक जाती है वो, ठीक है। तो कंटिन्यू नहीं करना है, बीच बीच में ऐसे चलाते रहना आपको, ठीक है। और अब अब बताती हूँ मैं कैसे पता चलेगा आपको सिकाई का। अभी देखो ये नीचे बैठी हुई ना दाल, बिल्कुल भी ऊपर नहीं है, एक दो दाने दिख रहे हैं बस आपको, और बाकी सब नीचे बैठी हुई है। जब ये सिकने लगेगी ना तो ये दाल ना ऊपर आ जाएगी, जैसे पानी में तैर कोई चीज़ तैरती ना, वैसे ना ये दाल तेल में ना तैरने लग जाएगी ऊपर। तो दाल सिक तो समझ जाना कि दाल ना सिक गई है, ठीक है। अभी तो नीचे बैठी हुई है, अब मैं बीच बीच में ऐसे लाते रहो आप, ठीक है। देखो ऐसे ऐसे, ये बेस्ट है, तो ऐसे ही लाना है आपको, ठीक है। तो देखना एक एक दाना इतना अच्छा बनेगा आपका, बिल्कुल बहुत अच्छा, ठीक है। अब देखो मेरी दाल होने लगी ना, ये ऊपर आने लग गई, इसका मतलब सिक रही है, बस थोड़ी देर और सिकूंगी। आप कलर पे मत जाना, बस ऊपर आ जाए ना तो अपना। और हाँ ध्यान रखना, आप सोचोगे ना ये कलर वाइट दिख रहा है दाल, वो जब ये ठंडी होगी ना निकालोगे तो अपना आप ये कलर देती है और ज़्यादा, जैसे जैसे ठंडी हो जाएगी ना वैसे वैसे कलर देती जाएगी, तो कलर पे मत जाना। बस देखो मेरी दाल सिक गई है, पूरी ऊपर आ गई ना, देखिए आप नोटिस कीजिए, है ना। अब ये मतलब मेरी दाल सिक गई है, ठीक है। अब हम ना इसको ना निकाल लेंगे अब कढ़ाई में से ना, मैं धीरे धीरे आराम से निकाल लेना। और ध्यान रखना कढ़ाई में ना एक भी दाना मत छोड़ना, क्योंकि जब निकालो ना तो क्या रह जाएगा ना, तो दोबारा डालोगे ना तो उसमें आ जाएगा वो जला हुआ, तो दाल का टेस्ट ख़राब हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखो ऐसे करो, ताकि मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि नीचे ना वो भी आ जाए ऐसे करके, ठीक है। अब मैं निकालूँगी, अब ऐसे निकालना जैसा कि ऑयल निकल जाए, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब मैंने ना इसमें देखो अच्छा निकल गया ना ऑयल, अब इसमें निकाल लूँगी सारा। और हाँ, और आपको ना एक ऐसा पोट टाइप होता है ना, भगोनी टाइप में, ऐस इस टाइप का बर्तन लेना है, प्लेट्स में नहीं निकालना है, क्योंकि वो रीज़न आपको बताऊंगी मैं क्यों नहीं निकालते। आप कंटिन्यू मेरा वीडियो देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि हमको ना इस वाले ना डीप वाले ऐसे उसमें ही निकालना है बर्तन में, ठीक है। अब मैंने कहा ना दाल बिल्कुल मत छोड़ना आप दाल, ठीक है। देखो मैंने निकाली, अब इसमें ना हम लोग मसाला डालेंगे, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग डाल देना। अब वो क्यों हो, क्योंकि ऐसे करके करना है आपको। देखो स्पून से मसाला मिक्स नहीं करना है, मसाला डालने के बाद ऐसे करना है। थाली में नहीं हो पाएगा ऐसे, ऐसे ऐसे वाले ना डीप वाले बर्तन में हो पाएगा, इसलिए हमने ये लिया है। चम्मच से करोगे ना तो चम्मच में ही लग जाएगा, इसमें लगेगा ही नहीं। और मसाला डालना है तो देखो दाल कितनी अच्छी बनी है, खिल गई ना, वैसे बन जाएगी आपकी। मैंने जैसे बताया ना वैसे करना, बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। अब क्या करेंगे दोबारा बताओ। अब देखो मैंने दाना नहीं छोड़ा ना, बस सेम आपको ऐसे ही रखना है कि दाना नहीं छोड़ना है, ठीक है। अब दोबारा क्या करेंगे, अब जो मैंने डाला दोबारा वापस थोड़ा सा गर्म करेंगे, ठंडा हो गया ना तो पहले जैसा ही गर्म करेंगे, हाथों तो मत डालना, थोड़ा सा गर्म होने देना ऑयल को, फिर डालना, ठीक है। अब देखो मैंने डाला है, फिर इसको वापस ऐसे ही करो, देखिए आप, है ना, ये भी नीचे बैठी हुई देख लीजिए आप, ये भी ऊपर आ जाएगी धीरे धीरे, आप देखना आप, ठीक है। तो अब देखना आप, अब ये भी ना ऊपर आ जाएगी, सिकती जाएगी ना, वे आती जाएगी। देखो बस ऐसे आप ध्यान रखना, इसको ऐसे करते रहना बस। अगर आपने छोड़ दी ना तो दाल आपकी ख़राब हो जाएगी, बीच बीच में आप हिलाते रहना। देखो ऊपर आने लग गई ना, ये ऐसे ऐसे कर सारी आ जाएगी, ठीक है। अब मेरी हो चुकी है, मैं इसको निकाल लूँगी अब, ठीक है। इसको पहले जैसे, अब पहले वाले को क्या करना है, इसमें ही नहीं डालना है आपको वापस। इस दाल को निकालने के पहले वाले मसाले वाले में नहीं डालना है। आप क्या करना, मसाले वाले को वापस इसमें निकाल लिया मैंने, देखो आप, क्योंकि अगर आप इसमें डाल दोगे तो इसमें लगेगा नहीं मसाला। अभी आप देखते जाइए, ऐसे करना है आपको ध्यान ध्यान। देखो अब मैंने क्या करूँगी, अब इसमें ना जो मैंने हुई ना उसको इसमें डाल दूँगी सारे को, ठीक है। देखो ऐसे ना सिक गई है, ऐसे करके ऐसे झड़ को ऐसे करना ताकि ऑयल इसमें कढ़ाई में ही निकल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे मैं सारा निकाल लूँगी इसको। देखो मैं निकाल लिया है ना इसमें अलग से। अब वह ना ये वाला अब अभी नहीं डालना है आपको इसमें, पहले उसमें ना पहले वाले मसाला डालना है, ठीक है। अभी देखो वाइट दिख रही है कलर ना, वो जैसे जैसे ठंडी हो जाती है कलर देती जाती है। अभी ये वाइट दिख रही है ना, अब थोड़ी देर कलर चेंज हो जाएगा इसका। अब हम लोग इसमें मसाला डाल के फिर वो जैसे मैंने बताया था पहले ऐसे ही करना है आपको सेम, ठीक है।
ऐसे करना है, ठीक है? अब ना, पहले वाले को ना इसमें वापस डाल दो। अब दोनों को वापस मिला कि क्या होगा हमने कम ज़्यादा मसाला डाला, जैसे पहले ज़्यादा डाल दो, मान लो अभी कम तो वो ऐसे करोगे ना इसमें डाल के, वो एक जैसा टेस्ट आएगा सारी नमकीन में। देखो, कितनी अच्छी बनी ना। आप देखो एक एक दाने पे ना मसाला लग रहा है। आप बिना मसाले के नहीं बता सकते हो आप देखो आप, और एक एक दाना कितना खिल गया है देखो आप। और ना, अब ये कितनी ना क्रिप्सी बनी है तो भाई मैं इस पर वीडियो में तो नहीं बता सकती। ये तो आप खुद बनाना, जैसे मैंने बताया ना सेम वैसे ही बनाना, आपको पता चलेगा कितना क्रिप्सी बनी है। हलवाई से भी ज़्यादा अच्छी बनी है। ठीक है, हलवाई बनाता है बिल्कुल मार्केट से भी अच्छी बनी मतलब देखना आप, एक बार बनाओगे ना, थोड़ी सी बना के ट्राई करना, आप खुद कह दोगे कि आपने बहुत अच्छी रेसिपी बताई है। ठीक है तो मैंने जैसे वैसे फॉलो करना और मेरे अच्छे अच्छे वीडियो के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much.